हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे methods of determination of reaction mechanism के बारे में। देखिए, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन की बात करें तो वो रिएक्शन किस तरह से प्रोसीड होती हैं या उसमें कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। जब हम उन स्टेप्स की स्टडी करते हैं तो उसी को हम रिएक्शन मैकेनिज्म कहते हैं। अब किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन की जो मैकेनिज्म है उसको डिटरमाइन करने के लिए हम कई सारे मेथड्स यूज करते हैं, जिनमें फर्स्ट हो जाएगा Product analysis, सेकंड हो जाएगा determination of presence of intermediates, third हो जाएगा आइसोटोप लेबलिंग, फोर्थ हो जाएगा Isotope effects, फिफ्थ हो जाएगा स्टीरियोकेमिकल एविडेंसेस और लास्ट हो जाएगा kinetic एविडेंसेस। इस वीडियो में हम फर्स्ट चार मेथड डिस्कस करेंगे, बाकी दो मेथड्स हम पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं Product analysis की। देखिए, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन की बात करें तो उसमें जो प्रोडक्ट्स बन रहे हैं या जो बाई प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उनके बेसिस पर हम जो मैकेनिज्म है उसको डिसाइड कर सकते हैं, या जो प्रोडक्ट बन रहे हैं उनकी क्वांटिटीज कितनी है इसके बेसिस पर भी हम रिएक्शन मैकेनिज्म को डिटरमाइन कर सकते हैं। अब इसके लिए हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, एलाइलिक क्लोराइड्स का एग्जाम्पल ले रहे हैं। ये दोनों कंपाउंड एक दूसरे का आइसोमर्स होते हैं। अब इन दोनों का अगर हम हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो उससे ये दो प्रोडक्ट्स बनते हैं। यहाँ पर 15% प्राइमरी अल्कोहल बनेगा और 85% टर्सरी अल्कोहल बनेगा। अब इस आइसोमर का भी हम हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो यही प्रोडक्ट्स बनते हैं। अब दोनों आइसोमर से एक ही तरह के प्रोडक्ट्स बनते हैं तो इसका मतलब होता है इन दोनों के लिए जो इंटरमीडिएट होगा वो एक जैसा रहेगा। देखिए, पहले इस रिएक्टेंट की बात करें तो इससे जो कार्बोकैटायन बनता है वो रेजोनेंस के थ्रू इसमें कन्वर्ट हो जाता है, तो इस तरह से यहाँ पर दोनों प्रोडक्ट्स बनेंगे। फिर सेकेंड एलाइलिक क्लोराइड आइसोमर की बात करें तो इससे ये इंटरमीडिएट बनता है जो कि रेजोनेंस के थ्रू इसमें कन्वर्ट हो जाता है और इसी वजह से यहाँ पर भी दोनों प्रोडक्ट्स बनते हैं। तो हम कह सकते हैं इन दोनों रिएक्शंस के लिए जो इंटरमीडिएट्स हैं एक जैसे ही होते हैं। तो इस तरह से हम प्रोडक्ट के बेसिस पर इंटरमीडिएट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फिर बात आती है सेकेंड पॉइंट की। इसमें हम जो इंटरमीडिएट्स बनते हैं उनको आइडेंटिफाई करेंगे और इसके लिए हम आइसोलेशन मेथड, स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड्स और ट्रैपिंग का यूज़ करते हैं। देखिए, ट्रैपिंग की बात करें तो हम इस मेथड में जो इंटरमीडिएट हैं उसको ऐसे कंपाउंड के साथ रिएक्ट करवाते हैं जो कि नॉन होता है और उससे जो प्रोडक्ट बनता है उसका हम कैरेक्टराइजेशन करते हैं और उसको आइडेंटिफाई करते हैं।
अब सबसे पहले बात करते हैं आइसोलेशन की। देखिए, कुछ इंटरमीडिएट्स ऐसे होते हैं जो कि स्टेबल होते हैं, तो इस तरह के जो इंटरमीडिएट्स होते हैं उनको हम रिएक्शन मिक्सचर से आइसोलेट कर सकते हैं। अब इसके लिए या तो हम रिएक्शन को उसी पर्टिकुलर स्टेप पर स्टॉप कर देते हैं या उस रिएक्शन के लिए हम माइल्डर कंडीशंस यूज करते हैं। अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर हम हॉफमान रीअरेंजमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल ले रहे हैं जिसमें जो अमाइड है वो अमाइन में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए, इस रिएक्शन में तीन इंटरमीडिएट्स बनते हैं। पहला हो जाएगा एन ब्रोमामाइड, दूसरा हो जाएगा इसका एनायन और तीसरा हो जाएगा आइसोसाइनेट। तो इन तीनों इंटरमीडिएट्स को हम यहाँ पर आइसोलेट कर सकते हैं। फिर बात करते हैं डिटेक्शन मेथड की। इसमें हम स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड का यूज करते हैं। जैसे एस एन वन और ई वन रिएक्शंस की बात करें तो इनमें जो कार्बोकैटायंस बनते हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए हम एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी का यूज करते हैं। एन एम आर की फुल फॉर्म होती है न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी। इसी तरह से फ्री रेडिकल्स को डिटेक्ट करने के लिए हम इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी का यूज करते हैं। फिर बात करते हैं ट्रैपिंग की। तो देखिए, जैसा कि हमने डिस्कस किया था, इस मेथड में जो इंटरमीडिएट है उसकी रिएक्शन किसी नॉन कंपाउंड के साथ की जाती है जिसके साथ की जो इंटरमीडिएट है वो रिएक्शन कर सके और उसके बाद जो प्रोडक्ट बनता है उसका एनालिसिस किया जाता है। अब देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल। देखिए, अगर हम कार्बीन की बात करें तो इसको ट्रैप करके साइक्लोप्रोपेन डेरिवेटिव्स बनाए जाते हैं और इसके लिए इसकी रिएक्शन साइक्लोहेक्सीन के साथ करवाई जाती है। फिर जो प्रोडक्ट बन रहा है उसका कैरेक्टराइजेशन किया जाता है और उसके बेसिस पर जो इंटरमीडिएट है उसको आइडेंटिफाई किया जाता है। इसी तरह से जो कार्बोकैटायंस हैं उनको न्यूक्लियोफाइल के साथ रिएक्ट करवा के ट्रैप किया जाता है। देखिए, इस कार्बोकैटायन की बात करें तो इनको हम डिफरेंट न्यूक्लियोफाइल के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स बनते हैं। अब इन प्रोडक्ट में से कार्बोकैटायन को आइडेंटिफाई किया जाता है। देखिए, यहाँ पर हमने ब्रोमाइड न्यूक्लियोफाइल यूज किया है तो उसको आइडेंटिफाई किया जाता है और पीछे जो रिमेनिंग पार्ट बनता है वो कार्बोकैटायन का होता है। फिर बात करते हैं आइसोटोप लेबलिंग की। तो देखिए, ये जो मेथड है वो प्रोडक्ट में किसी पर्टिकुलर एटम की लोकेशन को डिटरमाइन करने के लिए यूज किया जाता है। अब इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर हम एस्टर का हाइड्रोलाइसिस कर रहे हैं। देखिए, इस रिएक्शन में जो बॉन्ड का क्लीवेज हो रहा है वो यहाँ से होगा या यहाँ से होगा। तो इसका पता लगाने के लिए हम इसकी रिएक्शन ऐसे वाटर मॉलिक्यूल के साथ करवाते हैं जिसमें ऑक्सीजन का O18 isotope present होता है। अब प्रोडक्ट में ये देखा जाता है कि ये जो O18 वाला आइसोटोप है वो किस प्रोडक्ट के साथ इंक्लूड हो रहा है। तो यहाँ पर जो O18 है वो इस कार्बन के साथ बॉन्ड बनाता है, तो उसका मतलब होता है जो बॉन्ड क्लीवेज हो रहा है वो यहाँ से हो रहा है।
फिर बात करते हैं आइसोटोप इफेक्ट की। देखिए, अगर हम डिफरेंट आइसोटोप्स की बात करते हैं तो उनके केमिकल बिहेवियर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है और इस वजह से उनके जो कंपाउंड्स होते हैं उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जो सारे आइसोटॉप्स हैं उनकी प्रॉपर्टी सेम होती हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो आइसोटॉप से बने हुए कंपाउंड्स हैं उनकी रेट ऑफ रिएक्शंस डिफरेंट होती हैं। तो हम कह सकते हैं डिफरेंट आइसोटॉप्स की वजह से जब रेट ऑफ रिएक्शन में डिफरेंस आता है तो उसी को हम आइसोटॉप इफेक्ट कहते हैं और इसके बेसिस पर हम रिएक्शन मैकेनिज्म को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर हम दो एग्जाम्पल ले रहे हैं, एक में हम हाइड्रोजन यूज़ कर रहे हैं और एक में हम ड्यूटेरियम यूज़ कर रहे हैं, और अगर इन दोनों की रिएक्शन की रेट देखें तो उसमें डिफरेंस आता है। तो इस तरह से हम रिएक्शन मैकेनिज्म को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब इसके बाद जो दो रिमेनिंग मेथड्स हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।